हेलो गाइस, फिर से आपका स्वागत है मेरे इस YouTube channel Crunch Works Limited Edition पर। और आज 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं फिर से एक बार आपके सामने लाया हूँ कुछ नए टॉपिक्स और नए क्वेश्चंस। तो शुरू करने से पहले हम एक बार गणतंत्र दिवस के बारे में जानेंगे। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। ये 26 जनवरी को क्यों मनाया जाता है गाइस, इसके पीछे भी एक कारण है। 26 जनवरी को इसलिए चुना गया था क्योंकि उस समय क्या था, कांग्रेस की सरकार थी। तो 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत को पूर्ण स्वराज घोषित किया था, इसलिए इसे 26 जनवरी चुना गया। पर जो भारत का संविधान था वो बन के तैयार हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, पर इसको लागू कब किया था, 26 जनवरी 1950 को। इसीलिए जो है 26 जनवरी को ही गणतंत्र दिवस हमेशा मनाया जाता है। और इसकी जिम्मेवारी किसकी होती है, हर साल रक्षा मंत्रालय की। वही सबको इनवाइट करता है परेड में आने के लिए। और जो इस साल की थीम थी वो थी हमारी आज़ादी को पूरे हुए हुए हो गए हैं 75 साल। तो जो इस बार की थीम थी वो थी India at the rate 75। चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस, जो कि है regarding mission HP police constable to crack the written test. So our first question is, W H O का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसका आंसर है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। सेकंड क्वेश्चन है, भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? ये थे शेर शाह सूरी जी के द्वारा सिक्सटीन सेंचुरी में। और ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसको कि जीटी रोड भी बोलते हैं, वो लिंक करता है ईस्ट बंगाल से पेशावर पाकिस्तान के लिए। और GT road is one of the oldest route in India, ये गाइस याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी की पहली महिला रेफरी? आंसर है GS Lakshmi. ICC stands for International Cricket Council, founded in 1909 by the representatives from Australia, England and South Africa and renamed as International Cricket Conference in 1965 and took up its current name in 1987. तो आपको ये बातें ध्यान में रखनी है गाइस। नेक्स्ट है नीति आयोग, जिसका कि जो पूर्ववर्ती है उसका वो है योजना आयोग, नीति आयोग का, जिसका कि मुख्यालय कहाँ है, न्यू दिल्ली में। तो ये पहले क्या था, योजना आयोग था, और इसका जो गठन था वो हुआ था 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट है, भारत कितनी बार वनडे क्रिकेट विश्व कप में फाइनल में पहुंचा है?
इसका आंसर है गाइस तीन बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? इसका आंसर है अकबर। और ये कहां पर है बुलंद दरवाजा? यह है फतेहपुर सीकरी, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? सापेक्षता का सिद्धांत मतलब रिलेटिविटी, ये दिया था अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। नेक्स्ट है, भूपेन हजारिका किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर है असम। तो भूपेन हजारिका कौन है? इनको शुद्ध कौंथो के नाम से भी जाना जाता है। ये एक प्लेबैक सिंगर हैं, लिरिसिस्ट हैं, म्यूजिशियन हैं, पोएट हैं, एक्टर हैं और एक फिल्म मेकर हैं फ्रॉम असम। नेक्स्ट है, UIDAI का पूर्ण रूप क्या है? भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, which means Unique Identification Authority of India, established under provision of Aadhaar Act 2016. Next है, ISRO का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ISRO guys, ISRO stands for Indian Space Research Organisation और इसका मुख्यालय है बेंगलोर। नेक्स्ट है, हीरा एवं ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप है। अपरूप मीन्स एलोट्रॉप्स। हीरा विद्युत का कुचालक होता है तथा ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। कुचालक मीन्स इंसुलेटर और सुचालक मीन्स कंडक्टर। सो गाइस क्या है, हीरा जो है वो कुचालक है और ग्रेफाइट जो है वो सुचालक है। ये कार, कार, कार्बन के एलोट्रॉप है, अपरूप है। नेक्स्ट है, एलपीजी में ब्यूटेन एवं प्रोपेन का मिश्रण होता है और एलपीजी की तेज गंध उसमें मिले सल्फर के यौगिक मिथाइल मल मरकॉप्टेन से होती है। मिथाइल मरकॉप्टेन, ये मिथाइल मरकॉप्टेन क्या है? ये कलरलेस फ्लेमेबल गैस है जिससे कि कैसी स्मेल होती है? रॉटन एग्स एंड पोटैटोज की तरह। नेक्स्ट है, चांदी एवं तांबा विद्युत की सर्वश्रेष्ठ सुचालक है। ये सर्वश्रेष्ठ कंडक्टर्स हैं चांदी और तांबा। नेक्स्ट है, टाइटेनियम को रणनीतिक धातु कहा जाता है। टाइटेनियम को रणनीतिक धातु क्यों कहा जाता है? इसका भी एक कारण है। जो टाइटेनियम है वो एक केमिकल एलिमेंट है जिसका कि एटॉमिक नंबर है 22 टाइटेनियम का, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी आई से, टी आई से। सो गाइस, जो टाइटेनियम है उसकी बहुत ही लो डेंसिटी होती है और हाई स्ट्रेंथ होती है और हल्का भी होता है, इसलिए उसको यूज कहाँ कहाँ करते हैं? प्लेन्स की फ्रेम्स में, इंजन्स में, रॉकेट्स में, केमिकल फैक्ट्रीज में, मतलब मिलिट्री में जब हम वॉर की कंडीशन होती है उसमें जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं सब में हम किसका यूज करते हैं? टाइटेनियम का। एटॉमिक एनर्जी में, केमिकल रिएक्टर्स में, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम? एक रणनीतिक, इसलिए इसको हम बोलते हैं रणनीतिक धातु। नेक्स्ट है सिल्वर आयोडाइड कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग किया जाता है। ये सिल्वर आयोडाइड क्या है? सिल्वर आयोडाइड है crystalline material oftenly use for weather modification applications such as cloud seeding. मतलब कि किस लिए यूज किया जाता है ये? कृत्रिम वर्षा के लिए सिल्वर आयोडाइड को। नेक्स्ट है मतदाताओं की अंगुलियों में निशान के लिए क्या लगाया जाता है गाइस? Silver nitrate. कौन सी इंक होती है वो? Silver nitrate. Next है तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। अब ये तड़ित चालक क्या है? तड़ित चालक होती है एक लाइटनिंग रॉड। जब बिजली गिरती है कहीं पे तो उसको बचाने के लिए एक रॉड लगाई जाती है और उसकी अर्थिंग कर दी जाती है। क्या है तड़ित चालक? Lightning rod. Next है शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। शुष्क बर्फ क्या है? ड्राई आइस। क्या है ये? Solid carbon dioxide. Next है प्लेटिनम। प्लेटिनम को सफेद स्वर्ण भी कहा जाता है। प्लेटिनम क्या है गाइस? प्लेटिनम है एक व्हाइट मेटल जो कि कहाँ मिलता है हमारे को? नेचुरली मिल जाता है कहीं भी, नेचुरली ऑकरिंग व्हाइट मेटल, और बहुत ही रेयर मात्रा में मिलता है। ये गोल्ड से भी महँगा होता है। नेक्स्ट है क्लोरीन गैस फूलों का रंग उड़ा देती है। नेक्स्ट है बुध और शुक्र के एक भी उपग्रह नहीं है और शनि के सर्वाधिक उपग्रह हैं। शनि के कितने हैं गाइस उपग्रह? जो प्राकृतिक है वो है 82, 82 शनि के हैं और सेकंड नंबर पे है 79 बृहस्पति के। नेक्स्ट है मनुष्य का रक्त बैंक स्प्लीन या प्लीहा को कहते हैं। अभी स्प्लीन या प्लीहा क्या है? Spleen part of lymphatic system, fights with infections and keep your body fluid balanced. Next है मनुष्य को सर्वाधिक ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट्स से प्राप्त होती है। ये भी याद रखना है गाइस, किस चीज से होती है मनुष्य को सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त? कार्बोहाइड्रेट्स से। नेक्स्ट है समुद्र के नीला प्रतीत होने का कारण प्रकाश का परावर्तन।
परावर्तन मीन्स रिफ्लेक्शन तथा जल के कणों का प्रकाश द्वारा प्रकीर्णन, प्रकीर्णन मतलब स्कैटरिंग है। नेक्स्ट है, सोना अमलराज अमल में घुल जाता है। अमलराज अमल कौन सा होता है गाइस? इसको हम कॉमनली एक्वारिजिया भी बोलते हैं। नेक्स्ट है, पॉलीथीन एथिलीन के बहुलीकरण से प्राप्त होता है। जो पॉलीथीन प्लास्टिक है वो एथिलीन के बहुलीकरण मतलब पॉलीमराइजेशन से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। Means power house of cell is called mitochondria. Guys, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फिर से मुलाकात होगी कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। धन्यवाद।